हेलो दोस्तों, welcome to your channel Vijay Thapa UBC. मैं vijay thapa बैंगलोर से और ये रहा मेरा थापा सलाम। दोस्तों, हर हफ्ते की तरह एक नया वीडियो एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ आप सबके सामने हाजिर हूं। और दोस्तों, thank you so much for your love and support that you been giving me. And मेरे यूट्यूब पे 5000 से ज़्यादा सब्सक्राइबर हो चुके हैं। Thank you so much. ऐसे ही प्यार बनाए रहिए और उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग जो इस वीडियो को देख रहे हो एकदम फिट एंड फाइन और एकदम हेल्दी हो। दोस्तों, हमेशा की तरह इस हफ्ते एक नया वीडियो, मैं आप सभी के कमेंट्स पढ़ता हूं और उसका जितना हो सके उतना जवाब देने की कोशिश करता रहता हूं। उसमें से एक कमेंट हमेशा रहता है कि लोगों को कंफ्यूजन रहती है ये Flat blade, semi अपर और अपर ब्लेड का फ़र्क क्या है। और बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि सर ऐसा कुछ वीडियो बनाइए जिससे आप हमें you know बता सके कि फ्लैट ब्लेड के क्या है और सेमी अपर ब्लेड और अपर ब्लेड क्या है। ये इन्फॉर्मेशन हमेशा लोग पूछते रहते हैं, राइट। सो दोस्तों, आज उसी के बारे में एक वीडियो बना रहा हूं और आप लोगों के लिए जानकारी दे रहा हूं। दोस्तों, ये बहुत सारे मैंने आपके लिए बैट्स मेरे बैकग्राउंड में रखे हुए ताकि मैं आप सभी लोगों को बता सकूं कि you know difference क्या है फ्लैट ब्लेड में और सेमी अपर में और अपर ब्लेड में। दोस्तों, आप सभी के जानकारी के लिए मैं एक बात बता दूं, मैं सेलर नहीं हूं, मैं बैट्स सेल नहीं करता। अगर आप मेरे कोई भी वीडियोस देखिए उनमें मैं क्या कर देता हूं, या तो मैन्युफैक्चरर या तो डीलर या फिर सेलर, उनका फ़ोन नंबर डायरेक्टली दे देता हूं ताकि आप लोग डायरेक्टली उनसे जाके you know purchase कर सको, डायरेक्टली उनसे कांटेक्ट कर सको, राइट। सिर्फ मैं सिर्फ अपना नंबर वीडियो के लास्ट में डालता हूं ताकि कोई मुझे कांटेक्ट करना चाहता है, मैन्युफैक्चरर्स हो, कोई अपना बिजनेस प्रमोशन करना चाहता हो, तो उन लोगों के लिए मेरा ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर वीडियो के डिस्क्रिप्शन के लास्ट में है। आप यहाँ पे जितने भी सारे बैट्स देख रहे हो मेरे बैकग्राउंड में, इन सभी का मैंने अनबॉक्सिंग और थ्री मंथ्स प्लेइंग वीडियो का आ, मैंने बना चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा मेरे यूट्यूब चैनल में जाइए और ज़रूर देखिए, राइट। दोस्तों, फ्लैट ब्लेड क्या है? ओके, नाम से ही पता चलता है फ्लैट, मतलब वो तो बैट का जो ब्लेड होता है वो पूरा फ्लैट होता है, एकदम साफ, निशाने बिना निशाने का। अब किस बैट को लेकिन ये देखिए, मैं Red dice के आपको बैट को दिखा देता हूँ। ये है Red dice का जो soft tennis खेलने के लिए मैंने खरीदा था। तो ये वाला जो ब्लेड है, ये ब्लेड है, ये फ्लैट ब्लेड है। अगर आप you know camera सामने लाएंगे और बहुत करीब से दिखाएंगे और भी करीब से दिखाएंगे, ये वाला जो सरफेस होता है बैट का, जो ये ब्लेड होता है, ये बहुत ही फ्लैट होता है। आप, आप दिखा दो, एक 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 इस तरफ से दिखा दें, और भी सामने आए, और भी और भी इतना सामने आए कि लोगों को ये पूरा रेशा रेशा धागा धागा देखने को मिले। ये देखिए दोस्तों, ये जो होता है ये सरफेस देखिए आप, ये फ्लैट है पूरा। अगर मैं इसके ऊपर कोई भी स्केल वेल रखूंगा तो ये एकदम फ्लैट लगेगा आपको, ये जो सरफेस है ये देखिए, हाँ ये देखिए अभी दिख रहा है एग्जैक्ट परफेक्ट। ये है फ्लैट ब्लेड। और, और दोस्तों यही फ्लैट ब्लेड में मेरे पास है LR का भी, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, तो फिर से फ्लैट ब्लेड। अगर कैमरा को सामने लाएंगे, हम दर्शकों को दिखा दें, ये फ्लैट ब्लेड है। देखिए दोस्तों, ये देखिए आपको, ये देखिए कहीं पे भी यहाँ पे फ्लैट ही दिख रहा है, ऊपर ऊपरी हिस्सा कुछ नहीं दिख रहा। तो ये फ्लैट ब्लेड होता है। फ्लैट ब्लेड मतलब इसका जो फ्लैट है पूरा सीधा प्रेस किया होता है दोस्तों। इससे क्या होता है, कौन खेलता है ऐसे वाले बैट से, राइट। मैं आपको बता दूं, ऐसे वाले बैट से, बैट से वो लोग खेलते हैं जो पहले बॉल से you know hitting बहुत ही बढ़िया करते हैं और जब भी बैट खेलते हैं उनका जो प्लेइंग एरिया होता है, ये ज़्यादातर ये इनका प्लेइंग एरिया होता है। मतलब ये जो थर्ड, ये, ये जो ये वाला पॉइंट है और ये वाला पॉइंट है, पॉइंट मिड विकेट से पॉइंट होता है, वो वाला उनका प्लेइंग और हिटिंग एरिया ज़्यादा होता है। दोस्तों इस वीडियो में जो भी राय बोल रहा हूँ ये मेरे एक्सपीरियंस है और मेरे पर्सनल रवैये से बोल रहा हूँ, not necessary that has to be perfectly correct with what I am saying, okay. ये देखिए इस वाले बैट से जो फ्लैट ब्लेड होते हैं, जो ज़्यादा से लोग स्ट्रेट खेलते हैं या फिर अपने मिड विकेट पे खेलते हैं या पॉइंटिंग पे खेलते हैं, इनका ये जो एरिया होता है, बोलता हूँ ना, ये वाला एरिया कवर करते हैं इस बैट से ज़्यादा। मतलब जिसको हिटिंग अपने शॉट्स पे बहुत सॉलिड कॉन्फिडेंस है कि अगर एक मारूंगा तो बाउंड्री के बाहर जाएगा, वैसे वाले ज़्यादा होते हैं। इसके डिसएडवांटेज क्या है, फ्लैट ब्लेड होने की वजह से ये एडजस्ट होते हैं दोस्तों। कभी कभार क्या होता है, आप मारोगे तो इससे टॉप एज होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा है। टॉप एज, अगर कोई पेसर हो, इस बॉल से आप ऐसा करो, you know, ये टॉप एज होने की संभावना ज़्यादा है, कीपर कैचेस होने की संभावना ज़्यादा है। लेकिन जो भी फ्लैट ब्लेड से खेलते हैं बहुत ही सॉलिड कॉन्फिडेंस, मतलब अपने हार्दिक पांड्या जैसे बॉल वन से ही छक्के उड़ाने के you know सोचते वाले हैं, वैसे वाले होते हैं, राइट। ये हो गया अपना फ्लैट ब्लेड। और आते हैं दोस्तों semi upper blade. Semi upper blade में आपको दिखा देता हूँ, ये हो गया, मतलब पूरा अपर ब्लेड जितना ये ऊपर उठा हुआ नहीं होता, लेकिन क्या होता है इसका जो ब्लेड होता है थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ होता है। अगर आपको कॉन्केविंग और कॉन्वेक्सिंग का कॉन्सेप्ट मालूम है तो ये उस वाले पे होता है, राइट। अगर आप कैमरा सामने लाएंगे तो हम कस्टमर को या अपने दर्शकों को दिखा दें। ये देखिए दोस्तों, ये जो ब्लेड है उठा हुआ है, यहाँ पे थोड़ा उठा हुआ है। ये देखिए फ्लैट ब्लेड के मुकाबले, फ्लैट ब्लेड पे क्या था, यहाँ पे पूरा एग्जैक्ट फ्लैट था, ब्लेड फ्लैट था। ये देखिए पूरा जो ये है यहाँ पे उठा हुआ है, तो मतलब पूरा उठा नहीं है, उठा हुआ है बस। सो ये होता है सेमी अपर ब्लेड, जिसको ये हाइब्रिड मॉडल चाहिए, जो फ्लैट ब्लेड के और अपर ब्लेड के बीच में रहे, वह वो वाला कॉन्सेप्ट है इसमें। ये देखिए मेरे पास सेमी अपर में तो यहाँ पे ये भी है 77 sports का ये प्रो प्लेयर एडिशन बैट, और mcc का जो गोल्ड एडिशन बैट है वो भी सेमी अपर ब्लेड है। देखिए ये देखिए दोस्तों, ये देखिए जो इसका ये है, ये देखिए आप आप देख लीजिए, ये जो यहाँ पे थोड़ा उठा हुआ है, कॉनकेविंग और कॉन्वेक्सिंग का, का फंड है और कॉन्सेप्ट पे बना हुआ है ये वाला बैट जो सेमी अपर। सो इससे क्या होता है, ये वाला जो बैट है इससे क्या होता है, ये ना तो फ्लैट ब्लेड है ना तो पूरा अपर ब्लेड है, इसके बीच वाले में है। मतलब जिस लोगों को you know पूरा फ्लैट भी नहीं चाहिए, पूरा ज़्यादा अपर ब्लेड भी नहीं चाहिए, वैसे लोगों को ये सेमी अपर ब्लेड की बैट होता है जो सर्व करता है बोथ पर्पस, फ्लैट ब्लेड का और अपर ब्लेड का मज़ा जो होता है वो सर्व करता है। अब आते हैं अपर ब्लेड। मेरे पास you know complete upper tennis tennis bats में कोई भी कंप्लीट अपर ब्लेड बैट नहीं था, तो मैंने एक you know new Guru sports का naag जो बैट है वो लेदर बैट है उसको लिया है, जो है पूरा complete upper blade bat, right. इससे क्या होता है, इससे देखो दोस्तों ये जो पोर्शन होता है ये उठा हुआ होता है और इसके जो एडजेस होते हैं कर्व होते हैं, कंप्लीट कर्व होते हैं। आपको दिखा दे, ये देखिए दोस्तों, अगर ये फ्लैट लाइन से दिखा रहा हूँ तो ये जगह उठा हुआ है, तो मतलब it it is a slope like this, मतलब इसके एडजेस जो होते हैं राउंडेड एडजेस होते हैं और ये ऊपर होता है। तो नॉर्मली ऐसे वाले बैट से कौन खेलता है, राइट, जो टेक्निकली साउंड हो, सिचुएशन के हिसाब से खेलता हो और पूरा 360 डिग्रीज खेलता हो। मतलब 360 डिग्रीज मतलब you know wicket के कीपर, अगर मैं लेदर बॉल खेलूंगा तो ये वाला क्विक शॉट जो करता हूँ ये करता हूँ, इस जगह पे मारता हूँ तो it has to touch, it has to be in this thing. अगर मैं ये वाला शॉट खेलता हूँ तो स्पेशली ये वाला शॉट जो बॉल यहाँ लग के इस इस पोजीशन पे जाना है तो वहाँ पे डीप पॉइंट पे जाना है तो वहाँ पे फ्लैट ब्लेड में होता है तो ज़रूर कैच हो जाता है, और ये जो ये <clears throat> अपर ब्लेड होता है उससे खेलोगे तो नहीं होता। तो जो टेक्निकली साउंड बैट्समैन हो, जिनको 360 डिग्रीज खेलना हो, जो सिचुएशन के हिसाब से खेलते हैं, उन लोगों वो लोग ज़्यादा अपर ब्लेड बैट पसंद करते हैं, राइट। उनको मारना भी है और शॉट्स लगाने भी है, डिफेंस भी करना है और पॉइंटिंग की तरफ खेलना है जहाँ पे फील्डर नहीं है। जो स्मार्ट प्लेयर्स होते हैं, you know जो स्मार्ट 360 डिग्रीज खेलते हैं, उन लोगों के लिए अपर ब्लेड है, राइट। मैं ये नहीं बोल रहा कि जो फ्लैट ब्लेड यूज़ करते हैं वो स्मार्ट नहीं है, वो बहुत ही स्मार्ट है। वो स्मार्ट से ज़्यादा ब्रेव खिलाड़ी है जो पहले ही बॉल से छक्के छुड़ाने चाहते हैं और बॉलर बॉलर की धज्जियाँ उड़ाना चाहते हैं। वैसे लोग you know you know flat blade use करते हैं और छक्के पे छक्के मारते हैं। बहुत सारे टेनिस लेजेंड्स को देखा होगा आपने यूट्यूब पे, वो सभी ज़्यादा से ज़्यादा फ्लैट ब्लेड ही यूज़ करते हैं ताकि वो पहले बॉल से ही एकदम बॉल को उड़न छू करें। वैसे वाले ये अपर ब्लेड ज़्यादातर लोग प्रेफर करते हैं लेदर में। लेदर में अगर देखो, मैं तो पुराना खिलाड़ी हूँ दोस्तों, you know weekend you know season player हूँ, तो मतलब क्लब क्रिकेटर हूँ, तो मेरे लिए मुझे you know अपर ब्लेड बहुत ही पसंद है और मैं ज़्यादातर प्रेफर करता हूँ अपर ब्लेड में, राइट। मैं पहले बॉल से मारना नहीं चाहता, मैं सिचुएशन परखना चाहता हूँ, देखना चाहता हूँ, उसके बाद उसको हिटिंग करना चाहता हूँ। वो मेरा सीन है। और अगर आप कौन से वाले खिलाड़ी हो, आप किस कैटेगरी के खिलाड़ी हो, या तो आप पूरा फ्लैट ब्लेड यूज़ करते हो या फिर अपर ब्लेड करते हो या फिर आप बीच वाले हो, you know मुझे ना तो ज़्यादा ही फ्लैट चाहिए ना तो ज़्यादा ही अपर ब्लेड चाहिए, वैसे वाले खिलाड़ी हो। सारे बैट्स एकदम बिल्कुल बेहतरीन बैट्स है दोस्तों। आपके खेल के चॉइस के हिसाब से आपको बैट चूज़ करना है, राइट। ऐसा नहीं कि आपको यही बैट लेना है वही बैट लेना है, वो नहीं है। आपको जो भी बैट पसंद आए आपके खेल के हिसाब से आपको चूज़ करना है। और आपके बारे में दोस्तों और, और कोई you know अच्छी तरह से जान नहीं पाएगा आपके अलावा। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि दोस्तों you are the best जज ऑफ योरसेल्फ। मतलब आपको पता होना चाहिए कि आप कौन से टाइप के खिलाड़ी हो, इतने साल से खेल रहे हो या फिर खेलना चालू किए हो, तो आप लोगों को अपना स्टाइल पता है, आपका स्ट्रेंथ्स पता है, आपको वीकनेस पता है। तो आप लोग अपने स्टाइल के हिसाब से बैट चुनो, आपको जो सूट करता है वो वाला बैट यूज़ करो, या फिर फ्लैट ब्लेड या फिर सेमी अपर या फिर अपर ब्लेड बैट, जो आपको सूट करता है वो वाला बैट आप चूज़ करो। दोस्तों फिर से जैसे मैंने बताया कि मैं सेलर नहीं हूँ, मैं अनबॉक्सिंग करता हूँ बैट्स के और या फिर कोई भी स्पोर्ट्स गुड्स के। You know अगर आप मेरे चैनल पहले से फॉलो कर रहे हो तो ये आपको पता होना चाहिए। दोस्तों ये रहा डिटेल्ड रिव्यू और view of what a flat blade is, what is semi upper blade और what is upper blade, right. सीधी सी भाषा में अगर मैं बताऊं या फिर you know आपको सही मायने में बताऊं तो जो बैट का ब्लेड होता है उसको किस डिज़ाइन से बनाया गया है उसके ऊपर से उस ब्लेड का या तो फ्लैट ब्लेड बोला जाता है या सेमी अपर या फिर अपर ब्लेड बोला जाता है। That is all the difference. हाँ, एक चीज़ है कि you know ये जो अपर ब्लेड होता है उसमें प्रेसिंग थोड़ा ज़्यादा होता है compare to your other blades, but other you know if you look at this one, ये एक्सेप्शन है। TR का बैट है मेरा one of the favourite bats to play hard tennis. इन्होंने इतना प्रेस किया कि लेदर बैट जैसे ही प्रेस किया ये सेमी अपर होने के बावजूद। But normally the you know trend is जो अपर ब्लेड बैट होता है उसका प्रेसिंग थोड़ा ज़्यादा होता है, फ्लैट ब्लेड का थोड़ा कम होता है, सेमी अपर का बीच में होता है। So this is how it is दोस्तों। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मिला या फिर कोई भी आपको डाउट्स था, you know ये फ्लैट ब्लेड और सेमी अपर और अपर ब्लेड में क्या फ़र्क होता है, थोड़ा बहुत इन्फॉर्मेशन मिला या जानकारी मिला होगा ऐसा you know मैं समझता हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको you know आप इतने साल से क्रिकेट खेल रहे हो, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा या आपका अनुभव कैसा रहा, और मुझे भी कुछ सीखने को मिल जाएगा, right. Thank you so much दोस्तों। हर हफ्ते की तरह you know अगले हफ्ते तक हम आपका इंतज़ार करेंगे या मैं आपका इंतज़ार करूंगा। तो thank you so much for all the love and support. मैं vijay thapa बैंगलोर से और ये रहा मेरा थापा सलाम।